हेलो स्टूडेंट्स, हम स्टार्ट करें अपने इस यूट्यूब चैनल पे एक नई सीरीज़ जहां पे डॉक्टर विपिन जो है आपको 1000 जो है एमसीक्यूज़ को लेके, जीएस के एमसीक्यूज़ को लेके बात करेंगे। इसमें कुछ पार्ट्स रहेंगे, हम 10 से 12 पार्ट्स में इस वीडियो को बनाएंगे क्योंकि इसमें 1000 एमसीक्यूज़ रहेंगे। सो I hope आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए आपको काफ़ी हेल्पफुल रहे। और अगर आप कॉम्पिटिटिव नहीं कर रहे हैं फिर भी आपको जो जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी से लेके दिसंबर 2020 तक जितने भी करंट अफेयर्स रहेंगे उसको लेके हम ये बात करेंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आए। चलो let's start the video then.
World milk day कब सेलिब्रेट किया जाता है हमारे इंडिया के अंदर? वो सॉरी नॉट इंडिया के अंदर, वर्ल्ड वर्ल्ड मिल्क डे जो है सेलिब्रेट कब किया जाता है? वर्ल्ड मिल्क डे सेलिब्रेट करते हैं हम एक जून को। एक June is the correct answer. और ये जो वर्ल्ड मिल्क डे है ये किसने इस्टेब्लिश किया था? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? रोम, इटली के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। क्लियर। अब बात करते हैं मिल्क डे के ऊपर। आपको दो चीज़ें याद रखनी है, एक तो वाइट रेवोल्यूशन। वाइट रेवोल्यूशन किसके साथ संबंधित है? सफ़ेद क्रांति किसके साथ संबंधित है? मिल्क के साथ। दूसरा जो है आपका ऑपरेशन फ्लड। ऑपरेशन फ्लड भी किसके साथ संबंधित है? मिल्क के साथ संबंधित है। ऑपरेशन फ्लड जो है ये इसके जनक किसे बोलते हैं? जब वाइट रेवोल्यूशन के जनक किसे बोला जाता है? डॉक्टर वर्गीज क्यूरन को। डॉक्टर वर्गीज क्यूरियन को बोला जाता है। क्लियर। और इनकी ही बदौलत जो अमूल, अमूल हमारा स्थापित किया गया है आनंद डिस्ट्रिक्ट के अंदर, गुजरात के अंदर, तभी हमारी इतनी बड़ी प्रोडक्शन हो रही है मिल्क की इंडिया के अंदर। और वर्ल्ड मिल्क, मैं आपको और चीज़ बताना चाहूँगा कि इंडिया जो है हमारा इंडिया, ठीक है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है मिल्क का। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा correct answer, A option. Next है शिव, शिवाजी राव पाटिल, पाटिल निलंगेकर। शिवाजी राव पाटिल निलंगेकर, इनका हाल ही में देहांत हुआ है। ये कौन सी स्टेट के चीफ मिनिस्टर थे? पूर्व मुख्यमंत्री थे। तो ये थे महाराष्ट्र के। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अभी मैं महाराष्ट्र की अगर मैं बात करता हूं तो अभी महाराष्ट्र के जो सीएम हैं उनका क्या नाम है? That is Uddhav Thackeray. Uddhav Thackeray. और गवर्नर का नाम क्या है? भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी। और महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। एंड यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क है, जैसे कि नावेगांव नेशनल पार्क है, संजय गांधी जिसे आप बोरीवली कहते हैं, बोरीवली नेशनल पार्क देखने को मिलता है, चंदोली नेशनल पार्क है, गुगामल, गुगामल नेशनल पार्क है, तदोबा, तदोबा नेशनल पार्क है। तो this is, these are very very important. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा, Maharashtra is the correct answer. International literacy day, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस जो है हर साल हम कब सेलिब्रेट करते हैं? ये हम सेलिब्रेट करते हैं सितंबर 8 को। 8 सितंबर को ये सेलिब्रेट किया जाता है, 8 सितंबर। और इसका जो थीम है वो क्या है? Literacy teaching and learning. Literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis, in the COVID nineteen crisis and beyond, and beyond. Very important question है ये वाला, थीम आते हैं पेपर में बहुत ज़्यादा, ठीक है।
लिटरेसी, टीचिंग एंड लर्निंग मतलब साक्षरता और पढ़ाना और सीखना कोविड नाइन्टीन के टाइम पे, कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के टाइम पे और उसके आगे। तो ये जो है आपका थीम था, that is literacy, teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. अब बात करते हैं हम लिटरेसी की। हमारे इंडिया में लिटरेसी कितना रेट है हमारा? 74.04% है हमारा लिटरेसी रेट। अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा हमारा केरल राज्य जो है इसकी सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है अप्रॉक्सीमेटली 93.91% के आसपास। और सबसे लीस्ट लिटरेट स्टेट क्या है? That is Bihar. Bihar सबसे लीस्ट लिटरेट स्टेट है, 863.82% के आसपास देखने को मिलता है। ये जो मैंने डेटा आपको बताया है ये 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग है, ध्यान रखना। साक्षरता दर जो है आपका, अ, 2011 की, अ, जो सेंसस है, जनगणना है, उसके आधार पे मैंने बताया है। Answer is B option, September 8। कौन सी स्टेट ने एक नई अप्रोच ली है एरियल सीडिंग की, ताकि जो वह वो अपने प्लांट सीड अरावली हिल्स के अराउंड जो है न, मतलब वहाँ पे बो सकें। किस राज्य ने अरावली पहाड़ों पर बीज बोने के लिए एरियल सीडिंग का इस्तेमाल किया है? इसमें क्या होगा कि इस तरीके से जो है आपके एरियल सीडिंग होगी हेलीकॉप्टर के थ्रू, किसी भी तरीके ड्रोन के थ्रू, ऐसे क्या होंगे हवा में जो है सीड्स ऐसे बिखेरे जाएंगे और आपके अरावली हिल्स के ऊपर जो है खेती करी जाएगी। तो ये कौन सा राज्य है? ये है हरियाणा। हरियाणा राज्य ने ये किया है। हेलीकॉप्टर, ड्रोन्स, प्लेन्स के थ्रू ये जो है एरियल सीडिंग करेंगे। हरियाणा की बात करते हैं तो हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़ है। गवर्नर कौन है? सत्यदेव, सत्यदेव नारायण आर्य। मनोहर लाल खट्टर जो हैं यहाँ के, अ, चीफ मिनिस्टर हैं। और हरियाणा के अंदर सुल्तानपुर, सुल्तानपुर नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है, कालेसर नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है। Answer is A option, Haryana is the correct answer. कौन सी स्पेस एजेंसी ने पहला fast radio burst that is called F R B two double zero four two eight in our Milky Way galaxy में ढूंढा है? इसका मतलब क्या होता है, अ, जो है आपका आकाशगंगा में F R B two thousand four twenty eight नामक फास्ट रेडियो बर्स्ट ढूंढा है। इसका मतलब क्या होता है कि यहाँ पे बहुत सारी जो है रेडियो वेव तरंगे देखने को आपको मिली हैं जो आपकी कोलाइड करती रहती हैं ब्लैक होल के साथ, और ये बहुत सारे डेड स्टार को जो है ये जनरेट करती हैं जिसे आप मैग्नेटार्स भी कहते हैं। और, अ, जो अभी इन्होंने रिपोर्ट देखी है ये किसने देखी है? नासा ने देखा है। ये वाली जो चीज़ें देखी हैं, रेडियो बर्स्ट देखा है, नासा ने देखा है। अब बात करते हैं, नासा ने ये बोला है कि जो एक्सरे, एक्सरे और रेडियो वेव्स दोनों का मिश्रण यहाँ पे देखने को आपको मिला है, एक्सरे और रेडियो वेव्स का। नासा की बात करते हैं, नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन के अंदर। 1958 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी और इसके एडमिनिस्ट्रेटर का नाम क्या है? That is Jim Bridenstine. Jim Bridenstine इनके एडमिनिस्ट्रेटर का नाम है। Answer is B option, NASA.
किसे यूनिसेफ ने यूनिसेफ ने मासिक धर्म के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए किसे चुना है? To spread about the awareness about the menstruation menstrual hygiene, मतलब मासिक धर्म जो कितने दिन का होता है? 28 डेज का होता है, 28 डेज का मासिक धर्म, ठीक है। उसकी अवेयरनेस फैलाने के लिए किसको चुना है? तो ये यूनिसेफ ने चुना है मानुषी छिल्लर को। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। मानुषी छिल्लर वो हैं जिन्होंने 2017 के अंदर जो है मिस वर्ल्ड जीता था। यूनिसेफ ने बोला है तो यूनिसेफ के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? न्यूयॉर्क के अंदर हेडक्वार्टर हैं। और यूनिसेफ बना कब था? 1946 में ये बना था। और इसके जो चीफ हैं उनका नाम क्या है? That is Henrietta Henrietta H four, ये यूनिसेफ के चीफ हैं। UNICEF United Nation Children's Emergency Fund इसको कहते हैं। Answer is one option. William English जिनका हाल ही में देहांत हुआ है और ये एक कंप्यूटर के एक जो डिवाइस लगती थी उसके जनक थे, उसके निर्माता थे। एक्चुअली ये किसके निर्माता थे? देखो जी हाथ में क्या पकड़ रखा है इन्होंने, that is mouse, जिसे हम चलाते हैं, माउस। क्लियर। माउस को दो लोगों ने ढूंढा था, एक तो विलियम मतलब इन्वेंट किया था, एक तो विलियम इंग्लिश ने और एक थे डगलस एंगलबर्ट। डगलस एंगलबर्ट, दोनों का ही देहांत हो गया है, ठीक है। और ये दोनों लोग जो थे अमेरिकन थे, अमेरिकन, ठीक है। और आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? Mouse is the correct answer. इनमें से ITTF International Table Tennis Federation women world cup title 2020 का किसने जीता है? आईटीटीएफ महिला विश्व कप 2020 ये जीता है किसने? That is चैन मैंग ने जीता है। ये चाइनीज लड़की हैं, चैन मैंग। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चाइना से बिलोंग करती हैं और ये जो टाइटल हुआ था ये हुआ कहां पे था? That is in the Wuhan, वही चाइना के अंदर देखने को आपको मिला था। क्लियर। और ये कौन सा एडिशन था? ट्वेंटी फोर्थ एडिशन था, ये चौबीसवां एडिशन था ये वाला। और आईटीटीएफ की प्रेसिडेंट कौन है? Thomas Weikert. Thomas Weikert is the chairperson और the president of the ITTF. Lausanne Switzerland के अंदर जो है इसके हेडक्वार्टर हैं। लॉसेन स्विट्जरलैंड के अंदर 1926 में आईटीटीएफ बना था। Answer is one option is the correct one. कौन स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम के तहत भारत द्वारा आयोजित किए गए पहले ऑनलाइन टेस्ट का नाम बताइए। जो ऑनलाइन टेस्ट हुआ है, ऑनलाइन टेस्ट का जो का नाम बताना है, स्टडी इन इंडिया प्रोग्राम जो 22 जुलाई को देखने को आपको मिला था। और इसका जो नाम था जिसे हम क्या कहते हैं, इंडिया सैट, इंड सैट इसको कहा जाता है। India SAT that is Indian Scholastic Assessment Test इसको कहते हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, और सी ऑप्शन बनेगा। अब बात करते हैं इसको किसने टेस्ट किया था, मतलब कौन लेता है, ये किसकी एडमिनिस्ट्रेशन में आता है? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के अंडर आता है ये। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? न्यू दिल्ली के अंदर हैं। इसमें 5000 से ज़्यादा पाँच हज़ार से ज़्यादा छात्रों ने भाग लिया था। कितनी कंट्री से? बारह कंट्री से भाग लिया था। जैसे कि for example Nepal, Ethiopia, Bangladesh, Bhutan, ऐसी बहुत सारी बारह कंट्रीज आपकी थी। और इसमें क्या होता है, स्टडी इन इंडिया प्रोग्राम में क्या होता है कि जो फॉरेन के स्टूडेंट्स होते हैं उनको हम फीस भी माफ़ करते हैं और स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड करते हैं। और ये किस मिनिस्ट्री ने इसको रेगुलेट किया है? Ministry of ministry of human resource development. Human resource development की जो आजकल हमारी कौन सी मिनिस्ट्री है? एजुकेशन मिनिस्ट्री इसको कहते हैं। और हमारे एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। और इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? हरिद्वार, that is Uttarakhand से ये बिलोंग करते हैं। उत्तराखंड कॉन्स्टिट्यूएंसी है इनकी, मतलब हरिद्वार उत्तराखंड से कॉन्स्टिट्यूएंसी है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। इस बुक के ऑथर बताने हैं क्या कौन है, that is Thavasamy life and skill through the lens of Ramayana. इस बुक के ऑथर का नाम बताना है। ये वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं वेंकैया नायडू जी, इन्होंने लॉन्च करी थी ये बुक। और इसके जो ऑथर हैं वो हैं that is Amara Amara Sarada Deepti. Amara Sarada Deepti, ये दो लोगों ने लिखी है, एक तो आमरा सारदा, आमरा शारदा दीप्ति ने और एक है that is राला रालाबंदी श्री राम चक्रधर, रालाबंदी श्री राम चक्रधर, ये दो लोगों ने जो है इस बुक को लिखा है। ठीक है, very very important, very very important. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer. Association of forging industry of India, association of forging industry of India के नए अध्यक्ष के रूप में, प्रेसिडेंट के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? और ये नियुक्त किया गया है किनको? विकास बजाज को। विकास बजाज को अपॉइंट किया गया है। 2020 से 2022 तक ये अपॉइंट किए गए हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। और साथ के साथ जो है आपको वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट भी पता होना चाहिए, जो अभी नए नियुक्त हुए हैं वो यंगेस्ट वाइस प्रेसिडेंट हैं, एंड उनका नाम क्या है? That is mister Jash Munot. Jash Munot जो हैं ये आपके वाइस प्रेसिडेंट हैं, vice president of association of forging industry of India के। आंसर इस ए डी ऑप्शन बनेगा, Vikas Bajaj is the correct answer. New deputy governor of RBI किन्हें अपॉइंट किया गया है? डिप्टी गवर्नर जो हैं आरबीआई के चार हैं जो अभी नए नियुक्त किए गए हैं, उनका नाम क्या है? एम राजेश्वर राव। एम राजेश्वर राव को अपॉइंट किया गया है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। इनके अलावा तीन और भी हैं, M D Patra, M D Patra, M K Jain, M K Jain और बीपी कननगाओ, बीपी कननगाओ। ये तीन लोग और हैं और चौथे ये अपॉइंट किए गए हैं। और हमारे आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो कौन है? That is Shaktikanta Das. और वो कौन है? 25वें गवर्नर हैं आरबीआई के। और आरबीआई के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई के अंदर। फर्स्ट अप्रैल 1935 को बना था according to the government of India act 1934। Answer is A option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा।
जापान ने जीरो कार्बन एमिशन कौन से साल तक जो है अचीव करने का टारगेट सेट किया है कि हाँ हम जीरो कार्बन पे लेके आएंगे, हमारे देश में कोई भी कार्बन से चीज़ें नहीं निकलेंगी, कार्बन का पोल्यूशन नहीं होगा। तो इन्होंने बोला है 2050 तक, 2050 तक इन्होंने बोला है। क्लियर। जापान के लिए मैं बात करूंगा, जापान के अभी रिसेंटली जो हैं नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए थे जोशिदा, जोशिदे सुगा। जोशिदे सुगा ये हैं आपके जोशिदे सुगा। और जापान की जो कैपिटल है वो है टोक्यो और करेंसी क्या है येन। और जापान ने, जापान ने इंडिया, ऑस्ट्रेलिया के साथ जो है एक एग्रीमेंट साइन किया और ये कौन सी चीज़ थी, एक इनिशिएटिव था supply chain resilience initiative. Supply chain resilience initiative का मतलब क्या है कि चाइना को काउंटर करने के लिए इन्होंने जापान ने इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का साथ लिया। आंसर इसमें 2050 is the correct answer. As per the report by TERI, TERI का मतलब क्या है यहाँ पे, that is the Energy and Research Institute, the Energy and Research Institute, electricity जो इंडिया के अंदर है वो 7 से 17% जो है आपकी लोअर हो चुकी है demand due to the COVID nineteen by, मतलब क्या है 7 टू 17%। कोविड नाइन्टीन के कारण भारत में बिजली की मांग 7 से 17% कम हो गई है। ये कब तक, मतलब डिमांड जो है कब तक कम हो जाएगी, मतलब ये कितनी बोला है 2025 तक इन्होंने बोला है, 2025 तक इन्होंने कम होगी, मतलब 2025 तक कम होगी। ये जो है that is the Energy and Research Institute की अगर हम बात करते हैं तो हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली के अंदर है। और इनके डायरेक्टर जनरल का नाम क्या है, अजय माथुर, अजय माथुर। और अभी जो हैं जो फॉर्मर चीफ थे that is R K Pachauri, R K Pachauri जो फॉर्मर चीफ थे इनका हाल ही में देहांत हुआ है। तो अजय माथुर जो है डायरेक्टर जनरल हैं अभी। आंसर इसमें 2025 is the correct answer. कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया है जगन अन्ना विद्या कन्नुका स्कीम? जगन अन्ना विद्या कानुका योजना जो है किसने स्टार्ट करी है? इसमें क्या होगा कि हम जो स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, पुअर चिल्ड्रन खास करके, उनको जो है हम स्कूल किट्स प्रोवाइड करेंगे। 650 करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट है जिसके अंदर एक से लेकर 10वीं स्कूल तक के बच्चों को स्कूल किट प्रोवाइड करी जाएगी, यानी कि विद्या कानुका प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें आपके यूनिफॉर्म होगी, जिसमें आपके एक पेयर शूज़ का होगा, दो सॉक्स, दो पेयर जो हैं आपके सॉक्स के होंगे, एक बेल्ट होगी, एक टेक्स्ट बुक होगी, one set of text book होगा, एक स्कूल बैग होगा और कुछ नोटबुक्स होंगी। ठीक है, तो ये, ये जो है जगन अन्ना विद्या कानुका स्कीम है। तो ये कौन से राज्य ने घोषित करी है? तो ये घोषित करी है आंध्र प्रदेश ने। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम कौन है? Y S Jagan Mohan Reddy. Y S Jagan Mohan Reddy, तभी जगन अन्ना जो है इनका मतलब स्कीम का नाम है, वाई एस जगन मोहन रेड्डी हैं। और गवर्नर कौन है यहाँ पे? विश्वभूषण, विश्वभूषण हरिचंदन, विश्वभूषण हरिचंदन। और यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क है, पार्क हैं, जैसे पापीकोंडा नेशनल पार्क है, श्री वेंकटेश्वरा, वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क है, राजीव गांधी जिसे आप कहते हैं रामेश्वरम नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है। ठीक है, आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, that is Andhra Pradesh is the correct answer, Andhra Pradesh.